हेलो, वार्ट्स अप मैं यूट्व फैमली तो हम आगा एक नई वीडियो लेकर आज हम देखेंगे क्लास 12 का हिूमन रिप्रोड़क्शन का अबजेक्टिव कोशन्स अबजेक्टिव कोशन्स किस टाइम से बोड़ी जाम पे आ सकते हैं क्या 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 कोशन्स बनते हैं उससे रिलेक्टिड लेट्स स्टाट फर्स्ट क्यूशन है पाउच इन विस टेस्टिज आर सस्पेंड़ आउटसाइड दा अब्डोमेनल केविटी इस क्या होगा अंसर आप सभी बताएए या यह और अप्सलूटली राइट अंसर है दी इस रोटम टेस्टिज आर एक्स्ट्रा अब्डोमेनल इन पोजिशन विट इस आफ फोलॉइंग इस दा मोस्ट एप्रोप्रियेट रिजन इसका अंसर है दी रिक्वायर लोवर टेंपरेचर देन नॉर्मल टेंपरेचर बॉडी थर्ड कोशन है तेंपरेचर इन टेंपरेचर ओफ हूमन टेस्टिज इस क्या होता है आप्शन नमबर ए तूटू तूटू पॉइंट फाइब दिगरी बिलोव बॉडी तेंपरेचर कोशन नमबर फोर जो बनते हैं वहां टेस्टिकोले लोबिूल्स कंटें टेस्टिकैले लोबिूल्स किते कंटें होता है 1,2,3 सेमीनिफेरस टूब्यूल्स Question No. 4 Appropriate length and breadth of the testes are क्या होता उसका length और breadth? Yeah, you're absolutely right Answer No. A 4-5 cm length and 2-3 cm breadth Sixth question है The seminiferous tubules of the testes is lined on its inside by क्या क्याते है? Seminiferous tubules में जो दो line present होते हैं उसे Both B and 3 spermatocytes and cells of cetoli Question No. 7 देखते हैं Interstile cells secreted तो इसका answer होगा androgens Wasaya differences receive ducts from the seminal vessels open into uteril Answer No. B Ejectory ducts Ninth Wasaya infantile exit the testes and open into A located along the B surface क्या होगा इसका answer? Question No. 9 का answer होगा? C A. Epidemides and B. Prostate Question No. 10 ये diagram based question है ये देखें A, B, C दिया है कौन सो option होगा? बताई है आप लोग Yeah, you are absolutely right Option No. C Fasad inferences helps in sperm transfer तो मिलते हैं अप नेक्स्ट वीडियो में को मिलते हैं इसका है को का बस्ट रीडियो Player